Hello everyone, PK Rohilla study point यूट्यूब channel पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज आपके सामने लेके आए हैं। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपकी computer teacher की तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं प्रश्न। तो बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आज का, कंप्यूटर के संदर्भ में डीएनएस क्या है, यानी कि डीएनएस का फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ आप देख सकते हैं डीएनएस का पूरा नाम digital notify system, domain name server, digital number system या डोमेन नेम सिस्टम। तो डीएनएस है, डीएनएस का जो पूरा नाम हो जाएगा वो हो जाएगा domain name system. Option number fourth यहाँ राइट ऑप्शन हो जाएगा। डीएनएस का पूरा नाम हो जाएगा डोमेन नेम सिस्टम। नेक्स्ट है, आउटलुक एक्सप्रेस क्या है। आउटलुक एक्सप्रेस है वो क्या है? ईमेल क्लाइंट है, शेड्यूलर है, एड्रेस बुक है या सभी है। तो जो आउटलुक एक्सप्रेस है वो ईमेल क्लाइंट भी होता है, शेड्यूलर भी होता है, एड्रेस बुक भी है। तो यहाँ उपयुक्त सभी यहाँ राइट आंसर इसका हो जाएगा। आउटलुक एक्सप्रेस के द्वारा हम उपयुक्त सभी कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट है, एम एस वर्ड में न्यू पेज स्टार्ट करने के लिए कौन सी की दबाई जानी चाहिए, यानी एम एस वर्ड में जब हम नया पेज स्टार्ट करते हैं उसके लिए क्या शॉर्टकट की है, यानी हम इसमें से किसका प्रयोग करके एम एस वर्ड में नया पेज इंसर्ट कर सकते हैं। एंटर की, तो इसके द्वारा तो हम नहीं कर सकते। एंटर की के द्वारा हम नई लाइन स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन नया पेज है वो स्टार्ट नहीं कर सकते। शिफ्ट एंटर के द्वारा भी नहीं कर सकते। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा कंट्रोल प्लस एंटर। यदि हम कंट्रोल प्लस एंटर का प्रयोग करें तो नया पेज स्टार्ट हो जाएगा, यानी कंट्रोल प्लस एंटर के द्वारा हम पेज ब्रेक कर सकते हैं। पेज ब्रेक का मतलब है कि नया पेज स्टार्ट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर लेखाकार की वर्कशीट जैसा होता है, यानी इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है जो लेखाकार की वर्कशीट जैसा होता है? स्प्रेडशीट, डाटाबेस, वर्ड प्रोसेसिंग या ग्राफिक्स। तो लेखाकार की वर्कशीट जैसा जो होता है वो है स्प्रेडशीट, क्योंकि स्प्रेडशीट एक इलेक्ट्रॉनिक शीट होती है जिसके द्वारा बहुत सारी कैलकुलेशंस यानी गणना करने का कार्य किया जाता है। जैसे स्प्रेडशीट जैसे कि MSEXCEL है, MSEXCEL जो है वो एक स्प्रेडशीट का ही प्रोग्राम है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा स्प्रेडशीट। अगला प्रश्न है, विश्व भर में बहुत सारे कंप्यूटर्स को जोड़ने वाला नेटवर्क निम्न में से कौन सा है, यानी विश्व भर के सभी कंप्यूटर को जोड़ने वाला नेटवर्क क्या कहलाता है? इंट्रानेट, इंटरनेट, आर्पनेट या नेटवर्क। तो यहाँ जो राइट आंसर हो जाएगा इंटरनेट। जो इंटरनेट जिसे हम विश्व भर के जो कंप्यूटर है उन सबको जोड़ने वाला नेटवर्क है ये इंटरनेट। इसको नेटवर्कों का नेटवर्क भी कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, डिजिटल सिग्नेचर संदेश के लिए हम नहीं दे पाते हैं। तो डिजिटल सिग्नेचर है उसके संदेश के लिए हम क्या नहीं दे पाते हैं? इंटीग्रिटी, ऑथेंटिकेशन, कॉन्फिडेंशियलिटी, इनमें से कोई नहीं। तो डिजिटल सिग्नेचर संदेश के लिए कॉन्फिडेंशियली नहीं दे पाते हैं। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई कॉमर्स में ई का मतलब क्या है? यानी ई कॉमर्स जो शब्द शब्द है इसमें ई का मतलब क्या है? इकोनॉमिक्स, एसेंशियल, इलेक्ट्रॉनिक या एंटरप्राइजिंग। तो इलेक्ट्रॉनिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। ई कॉमर्स में ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। ई कॉमर्स का तात्पर्य होता है इलेक्ट्रॉनिक रूप से व्यापार करना। नेक्स्ट प्रश्न है, कंप्यूटर के माध्यम से मुद्रा के अंतरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? यदि हम कंप्यूटर के माध्यम से मनी ट्रांसफ़र करते हैं, मुद्रा का अंतरण करते हैं, यानी मनी ट्रांसफ़र करते हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? E F T, T F T, E C T या टी ई टी। तो कंप्यूटर के माध्यम से जो हम ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र करते हैं इस प्रक्रिया को कहते हैं ई एफ टी। ध्यान देना, इस प्रक्रिया को कहते हैं E F T. E F T का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। याद रखना, ई से होता है इलेक्ट्रॉनिक, एफ से फंड और टी से ट्रांसफ़र, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। आपने देखा होगा बैंक वाले कई बार अपने को बोलते हैं कि इसको आप नेफ्ट करा लीजिए, बैंकिंग की एक सर्विस होती है नेफ्ट। तो ये ई एफ टी वही है, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। एन से नेशनल हो जाएगा, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। ये अपने भारत में नेफ्ट जो लागू होता है, नेफ्ट, तो वो होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। तो कंप्यूटर के माध्यम से जो मनी ट्रांसफ़र करते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके काम आने वाले है, सभी प्रकार के एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। अगला जो प्रश्न है, डब्ल्यू ए टी एस वाट्स का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू टी एस का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ आप चार ऑप्शन देख सकते हो, wide area telephone service, wide area tele service, wide area trolley service, wide area toll service. तो यहाँ वाट्स का पूरा जो नाम हो जाएगा वो हो जाएगा वाइड एरिया टेलीफोन सर्विस। आपको याद रखना है, वाट्स का पूरा नाम है wide area telephone service. Next प्रश्न है, आईसी का क्या अर्थ है? बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है ये प्रश्न। आईसी,
आईसी का पूरा नाम यहाँ पे पूछा गया है, तो आप सभी बता सकते हैं। आईसी का जो पूरा नाम हो जाएगा वो हो जाएगा इंटीग्रेटेड सर्किट। इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसको हम हिंदी में यदि हम कहेंगे तो हिंदी में हम इसको कहेंगे एकीकृत, एकीकृत परिपथ। इंटीग्रेटेड सर्किट का मतलब है एकीकृत परिपथ, जिसको हम शॉर्ट में आईसी कहते हैं। इसका प्रयोग
तीसरी पीढ़ी कंप्यूटर में इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के रूप में किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी ए एम का पूरा नाम क्या है? पाम का पूरा नाम यहाँ पूछा गया है। Pulse amplitude modulation, palm automated model, pulse auto mode या पैकेज ऑल मोड। तो यहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा pulse amplitude modulation, option number A यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंपोनेंट की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है, कोऑर्डिनेट का मतलब मैनेज करता है उनको, तो मदरबोर्ड, कोऑर्डिनेशन बोर्ड या कंट्रोल यूनिट या एएलयू। तो यहाँ कोऑर्डिनेशन सब देख के आप कोऑर्डिनेशन बोर्ड नहीं कर देना, क्योंकि सीपीयू का वह भाग जो कंप्यूटर की सभी गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है, इनको मैनेज करता है, तो वो हो जाएगा कंट्रोल यूनिट। क्या हो जाएगा? Control unit. CPU जो होता है इसका पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है और सीपीयू के तीन भाग होते हैं, मैंने बताया सीपीयू के तीन भाग होते हैं। एक तो होता है एएलयू होता है, एक सीयू होता है। एएलयू का मतलब होता है arithmetic and logic unit, CU का कंट्रोल यूनिट और तीसरा भाग होता है इसका मेमोरी। तो एएलयू तो है वो समस्त प्रकार की गणनाएँ करते हैं, समस्त प्रकार की अंकगणितीय एवं तार्किक गणनाएँ हैं वो एएलयू करता है। और जो कंट्रोल यूनिट है ये कंप्यूटर की समस्त जो आंतरिक क्रियाओं को संचालित करता है, उनको कोऑर्डिनेट करता है, उनको नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा टर्मिनल जो किसी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर सकता, ठीक है ना, ऐसा टर्मिनल जो किसी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर सकता वो क्या कहलाता है? Blind terminal, dumb terminal, poor terminal या स्मार्ट टर्मिनल। तो जो इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर सकता ऐसा जो टर्मिनल है वो डम्ब टर्मिनल कहलाता है। कौन सा कहलाता है? Dumb terminal. Next है, स्प्रेडशीट में सेल की परिभाषा निम्नानुसार की जाती है। यानी स्प्रेडशीट होती है उसमें सेल की परिभाषा किस प्रकार से हम करेंगे? टेबल और टेम्पलेट का इंटरसेक्शन, फील्ड और रिकॉर्ड का इंटरसेक्शन, रो और कॉलम का इंटरसेक्शन, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो राइट आंसर है वो हो जाएगा रो और कॉलम का इंटरसेक्शन। असल में क्या होता है, जो स्प्रेडशीट है, स्प्रेडशीट किस प्रकार से होती है आप सभी जानते हैं। स्प्रेडशीट इस प्रकार से रो और कॉलम से बनी होती है। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है इनसे रो बनती है और ये जो वर्टिकल लाइन है इनसे कॉलम बनते हैं। ये कॉलम हो गए। तो रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से कोई भी आप देख सकते हो, इनके जुड़ाव से, इनके कटाव से एक आयताकार आकृति बनती है। कहीं भी आप देख सकते हो रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से एक आयताकार आकृति बन रही है और ये आयताकार आकृति ही क्या कहलाती है? सेल कहलाती है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सॉल्यूशन एल्गोरिथम में ग्राफिकल लॉजिक दर्शाता है? यानी इनमें से कौन सा है जो एल्गोरिथम को ग्राफिकल रूप में प्रदर्शित करता है, ग्राफिकल रूप में? Flow chart, hierarchy chart, structure chart या कंडक्टर डायग्राम। तो किसी भी प्रोग्रामिंग की जो समस्या है उसको स्टेप बाय स्टेप जो हम लिखते हैं, समस्या के हल को, उसके समाधान को, किसी भी प्रोग्रामिंग समस्या के समाधान को हम स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं, वो तो एल्गोरिथम कहलाता है। और उस एल्गोरिथम को हम ग्राफिकल रूप में, चित्र रूप में प्रदर्शित करते हैं तो वो कहलाता है फ्लो चार्ट। तो ग्राफिकल रूप में प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? फ्लो चार्ट कहलाता है। नेक्स्ट है, एम एस वर्ड में बनी फाइल का एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन का हिंदी में बोलते हैं विस्तारक। क्या बोलेंगे? विस्तारक। तो एम एस वर्ड में जो फाइल बनी होती है उसका विस्तारक यानी एक्सटेंशन क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने है यहाँ, D O T X, T X T, docx और डब्ल्यू पी एफ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ओ सी एक्स। तो एम एस वर्ड में बनी फाइल का एक्सटेंशन है dot D O C X होता है।
क्या मैं आपको बता देता हूँ, प्रत्येक फाइल नाम के दो भाग होते हैं। जब हम किसी भी फाइल को सेव करते हैं तो हम उसको किसी भी नाम से, अपने इच्छानुसार नाम से सेव कर सकते हैं। तो जिस नाम से हम सेव करते हैं फाइल को, वो फाइल का प्राइमरी नाम कहलाता है। क्या कहलाता है? फाइल का प्राइमरी नाम, यानी उसका प्राथमिक जो नाम है वो उस नाम से हम सेव करते हैं। उसके बाद ऑटोमेटिक ही वहाँ डॉट होता है और दूसरा जो भाग है वो विस्तारक कहलाता है, एक्सटेंशन कहलाता है। और उस एक्सटेंशन से हमें पता चलता है कि वो फाइल कौन से प्रोग्राम में बनी हुई है या कौन से सॉफ्टवेयर की है। जैसे मैंने अभी जैसे बात करें एम एस वर्ड की, तो इसका एक्सटेंशन डी ओ सी एक्स होता है। तो डॉकक्स इसका एक्सटेंशन है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि ये जो फाइल है ये एम एस वर्ड की फाइल है। यदि टी एक्स टी लगा हुआ है तो उससे हम समझ जाएंगे कि ये एक टेक्स्ट फाइल है। कौन सी फाइल है? टेक्स्ट फाइल, जो कि नोटपैड में तैयार होती है टेक्स्ट फाइल, ठीक है ना। तो जैसे अंत में यदि लिखा हुआ है M P four dot M P four, इसका मतलब एक वीडियो फाइल है, वीडियो फॉर्मेट की फाइल है। लिखा हुआ है डॉट एम पी थ्री, तो इसे हम समझ जाएंगे ये एक ऑडियो फाइल है, है ना। फाइल के नाम के अंत में लिखा हुआ है डॉट जे पी जी, तो हम समझ जाएंगे ये एक इमेज फाइल है। तो फाइल के नाम के दो भाग होते हैं, एक फाइल का प्राथमिक नाम होता है और एक फाइल का द्वितीयक नाम, सेकेंडरी नेम, जिसको हम एक्सटेंशन कहते हैं। तो एक तो फाइल का प्राइमरी नाम होता है, उसके बाद डॉट का चिन्ह होता है, उसके बाद फाइल का सेकेंडरी नेम जिसको हम एक्सटेंशन कहते हैं। तो फाइल का प्राथमिक नाम यूजर स्वयं देता है फाइल को सेव करते समय, ये कोई भी नाम हो सकता है। और एक्सटेंशन स्वतः भी लग जाता है, यदि हम नहीं लगाएं यूजर फाइल को सेव करते समय, यदि एक्सटेंशन नहीं लगाएं तो भी फाइल का एक्सटेंशन ऑटोमेटिक उसमें लग जाता है। जिस प्रोग्राम की वो फाइल है जिसमें हम सेव कर रहे हैं उस हिसाब से उसका एक्सटेंशन ऑटोमेटिक लग जाता है। तो इसे आप समझ गए होंगे कि एक्सटेंशन क्या होता है।
नेक्स्ट है, एम एस वर्ड में मैग्नीफाई का बटन कहाँ होता है? एम एस वर्ड में मैग्नीफाई का बटन कहाँ होता है? प्रिंट प्रीव्यू टूल बार पर, स्टैंडर्ड टूल बार पर, फॉर्मेटिंग टूल बार पर या कोई नहीं। तो मैग्नीफाई का जो बटन है वो प्रिंट प्रीव्यू टूल बार पर होता है। प्रिंट प्रीव्यू टूल बार पर मैग्नीफाई का बटन होता है, जिससे उसको मैग्नीफाई कर सकते हैं, जूम कर सकते हैं। नेक्स्ट है, किसी रिकॉर्ड का विशिष्ट फील्ड, किसी रिकॉर्ड का विशिष्ट फील्ड जो प्रत्येक रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है, यानी कोई भी रिकॉर्ड है उसका विशिष्ट फील्ड है और उस रिकॉर्ड को यूनिकली हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो क्या कहलाता है? Master field, key field, order field या प्राइमरी फील्ड। तो उसको हम प्राइमरी फील्ड कहेंगे, प्राइमरी कुंजी कहेंगे। यानी प्राइमरी फील्ड क्या होता है? उस रिकॉर्ड का ऐसा फील्ड, किसी भी रिकॉर्ड का ऐसा फील्ड जो जिसको हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे मान लो ये एक रिकॉर्ड है, इस रिकॉर्ड में मान लो ये रोल नंबर है, नेम है, क्लास है, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो ऐसा फील्ड जिसको हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यूनिकली का मतलब है कि उस फील्ड में कोई भी दो नाम एक जैसे नहीं हो सकते, कोई भी दो नाम एक जैसे नहीं हो सकते। जैसे मैंने रोल नंबर, नेम और आगे कोई भी क्लास वगैरह लिया तो यहाँ नेम तो किसी का सेम हो भी सकता है, क्लास भी सेम हो सकती है, पर रोल नंबर जो है वो सेम नहीं हो सकता। एक क्लास के जो रोल नंबर है वो से एक जैसे नहीं हो सकते। तो यहाँ रोल नंबर है उसको हम यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो वो प्राइमरी फील्ड कहलाएगा। नेक्स्ट है, डब्ल्यू टी क्या है? डब्ल्यू टी का पूरा नाम यहाँ पूछा है। Worksheet title command, worksheet T command, worksheet TP command या स्मार्ट फार्मूला। तो बहुत ही सरल है, वर्कशीट टाइटल कमांड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक्सेल की पूरी वर्कशीट को एक साथ सेलेक्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? जो MSEXCEL की जो वर्कशीट है, इस वर्कशीट को हम एक साथ सेलेक्ट करने के लिए, एक साथ जो भी इसमें लिखा है सारा एक साथ सेलेक्ट हो जाए, उसके लिए हम कंट्रोल ए का प्रयोग करेंगे। कंट्रोल ए शॉर्टकट का प्रयोग करने से एक्सेल की वर्कशीट में जिस वर्कशीट पर हम काम कर रहे हैं उसमें जो भी कुछ डाटा लिखा हुआ है वो सारा सेलेक्ट हो जाएगा। तो सेलेक्ट एक साथ सारा सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए यहाँ शॉर्टकट होता है। नेक्स्ट है, एक्सेल में मैक्रोज की शॉर्टकट की क्या है? एक्सेल में हम काम करते हैं तो जो मैक्रोज है, मैक्रोज बनाने के लिए उसके लिए शॉर्टकट क्या है? Alt F nine, alt F eight, alt F ग्यारह, या इनमें से कोई नहीं। तो शॉर्टकट जो मैक्रोज का है वो alt F nine, alt F nine के द्वारा हम मैक्रोज तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट है, एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन रन करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता को क्या कहते हैं? यानी ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें एक ही समय में एक से अधिक एप्लीकेशन को हम रन करा सकते हैं, ऐसी क्षमता वाले ऑपरेटिंग सिस्टम को हम मल्टीटास्किंग कहते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम की ऐसी क्षमता को हम क्या कहते हैं? मल्टीटास्किंग, यानी एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन हम रन कर सकते हैं, वो कहलाता है मल्टीटास्किंग।
नेक्स्ट है, एक्सेल में मल्टीपल कैलकुलेशन के लिए एक ही फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो एक्सेल में मल्टीपल कैलकुलेशन के लिए यदि हम एक ही फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं, एक ही फॉर्मूले के द्वारा एक से अधिक कैलकुलेशन हम कर रहे हैं, वो कैसे संभव है? स्टैंडर्ड फार्मूला के द्वारा, एरे फार्मूला के द्वारा, कॉम्प्लेक्स फार्मूला के द्वारा या स्मार्ट फार्मूले के द्वारा। तो एक ही फॉर्मूले के द्वारा मल्टीपल कैलकुलेशन, एक से अधिक गणना यदि हमें करनी हो तो उसके लिए हम एरे फार्मूला यूज करते हैं। कौन सा फार्मूला? एरे फार्मूला, एरे का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है, स्प्लिट विंडो ऑप्शन एक्सेल के किस मेन्यू में है? जो स्प्लिट ऑप्शन है, स्प्लिट विंडो, विंडो को स्प्लिट हम कर सकते हैं। जैसे विंडो है उसको हम दो भागों में बांट सकते हैं, इस प्रकार भी बांट सकते हैं या इस प्रकार भी बांट सकते हैं। तो ऐसा एक्सेल के कौन से मेन्यू में है स्प्लिट करने का ऑप्शन? फॉर्मेट विंडो में, व्यू के विंडो स्प्लिट में, विंडो के स्प्लिट में या व्यू के स्प्लिट में। तो यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा विंडो के स्प्लिट में। विंडो मेन्यू में स्प्लिट ऑप्शन के द्वारा हम ऐसा कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सबसे पुराना स्प्रेडशीट पैकेज कौन सा है? सबसे पुराना स्प्रेडशीट कौन सा है? विजी कैल्क, लोटस 123, एक्सेल या स्टार कैल्क। तो सबसे पुराना स्प्रेडशीट है विजी कैल्क है। विजी कैल्क, कैल्क नाम है सी एल सी, विजी कैल्क है, ये सबसे पुराना स्प्रेडशीट है। नेक्स्ट है, एक्टिव सेल का कंटेंट में डिस्प्ले होता है। जो एक्टिव सेल है उसका कंटेंट है वो कहाँ पे डिस्प्ले होता है? फॉर्मूला बार में, मेन्यू बार में, टूल बार में या स्टेटस बार में। तो एक्टिव सेल का जो कंटेंट है वो फॉर्मूला बार में प्रदर्शित होता है। कहाँ प्रदर्शित होता है? फॉर्मूला बार में। तो आज की जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप वीडियो को शेयर करें और इसी प्रकार की सीरीज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।